क्या आपका बच्चे खाने को लेकर बहुत चूजी है बहुत कम चीज़ें ऐसी होती है जो उसे पसंद आती है और आपका सारा दिन निकल जाता है ये सोचते हुए कि उसे क्या खिलाया जाए तो श्राइ करें ये बीबी फूट रेसिपी दोस्तों जादा तर बच्चे खाने को लेकर कई सारे टैंटर्स दिखाते हैं ये बहुत नॉर्मल है लेकिन ऐसे में मा की चिंता जरा बढ़ जाती है कि उसे खाने में क्या परूसा जाए क्योंकि हर्मा जाती है कि खाना हेल्दी हो जो बेबी की गोट में मदद करें आज हम आपके लेकर आए एक ऐसी ही अमीजिंग बेबी फूर रेसिपी इसे बनाने के लिए आपको आपके किचन में मौजूद सिर्फ दो चीज़े जाहिए इसे बनाने के लिए आपको चाहिए एक चौथाई कटोरी चामल और आधा आम सबसे पहले आम को छिल कर काट ले छिलने साफ कर ले अब इन ही कुछ देर के लिए भिगोले इसके बाद चामलों को पका ले जिब चामल अच्छी तरह पक जाए तो इने ठंदा होने के लिए रूम टेमपरिचर पर रख दे इसके बाद आम के टुकडों के साथ नहीं मिला ले अच्छी तरह मैश करें आपके काम आसानी से हुजाए इसके लिए आप मिक्सी में डाल कर इसका पेस्ट भी बना सकते हैं दोस्तों क्योंकि आम एक सीजनल फूट है इससे आपके बेबी को बहुत फाइदा पहुचेगा लीजिए इंस्टेंट बेबी फूट तयार है आप इस बेबी फूट को एक साल से उपर के बच्चे को खिला सकते हैं दोस्तों मा बच्चे को लेकर इतनी विजी रहती है कि उन्हें हमेशा टाइम की कमी होती है ऐसे में ये रेसिपी एक अच्छा इरिया हो सकती है ये बनाने में बहुत ही आसान है साथ ही आपको इसके लिए बहुत कम समय लगेगा जब आप चामल को पकने रखें तब आप आकी काम भी निप्ता सकती है ये बेबी फूट उन बच्चों के लिए बहुत फायदेमन है जिनका बजन कम है आम एक पल्पी फूट है जो बजन बढ़ाने में मददगार है वहीं बच्चे की ग्रोथ के लिए अनकी जरुरत को चामल भूई करेगा एक बाद का ध्यान रखें आपके बच्चे को किसी इंग्रीडियंट से एलरजी हो सकती है ऐसे में बहतर रहेगा कि आप इस रेसिपी को एक बार अपने डॉक्टर के साथ जरू शेयर करें और उसके बाद बिना किसी दाउट के हर दिन अपने बच्चे को खिलाएं तो दोस्तों ये इंस्टेंट टेस्टी बेवी फूद रेसिपी अगर अपको पसंद आई तो लाइक का बचन दबाएए और कॉमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएए कि आप इसे अपने बेवी को कब च्राई करवा रहे हैं और ऐसे ही अमेजिंग बेवी फूद प्रे न्मीट